दिली कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष अर्विंदर सिंग लवली ने बीजेपी जॉइन कर ली बीते 28 अप्रेल को लवली ने कॉंग्रेस का साथ छोड़ती आ था और पार्टी आला कमान से अपनी नाराजगी भी जाहिर की थी कॉंग्रेस चोड़ने के बाद लवली के बीजेपी में जाने के अटकले तेस हो गई थी और हुआ भी कोछ ऐसा ही बीते समय में कॉंग्रेस के किन बड़े निताओं ने बीजेपी के सरदस से ताली ये जानने के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट कॉंग्रेस वो कॉंग्रेस जिसने देश की सत्ता पर लगभग सत्तर साल से ज़्यादा कबजा जमाय रखा और देश को बड़े बड़े राजनेता दिये लेकिन उस कॉंग्रेस का हाल इतना बेहाल हो चाएगा ये किसी ने कभी नहीं सोचा था धीरे धीरे कॉंग्रेस में नेताओं की गिनती कम होती जा रही है और कॉंग्रेस के इन पलायन करने वाले नेताओं के लिए बीजेपी दूसरा घर बन गई है जहाँ एक तरफ कॉंग्रेस की नेता नगरी में लगातार सुखा पड़ रहा है तो वहीं बीजेपी समंदर की तरह एक के बाद एक सभी नेताओं को अपने में समेटती जा रही है अब दिल्ली कॉंग्रेस के पूर्वध्ध्यक्ष ने भी कॉंग्रेस के हाथ को टाटा बाय बाय कर बीजेपी के कमल रत पर सवार होने का फैसला कर लिया बीते 28 अप्रेल को अरविंदर सिंग लबली ने दिली कॉंग्रेस के अध्यक्षुपत से स्तीफा दे दिया था और शनिवार को अरविंदर सिंग लबली ने कॉंग्रेस नीता राजकुमार चोहार, हमित मलिक, नसीब सिंग और नीरज बसोया के साथ बीजेपी का दामन धाम अब एक नजर अरविंदर सिंग लबली के सियासी इतिहास पर डाल लेते हैं रविंदर सिंग लबली का सियासी इतिहास तीन बार की विधायक हैं अरविंदर सिंग लबली 1998 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में पहली बार जीत दर्श की 2000 में प्रदूशन नियंतर्ण समिती के महा सचिव बने शीला दिक्षित सरकार में रह चुके हैं मंत्री 2017 में बीजेपी में हुए शामिल 2018 में फिर से कॉंग्रेस के हाथ से की दोस्ती ऐसा नहीं है कि अर्विंदर सिंग लबली या किसी कॉंग्रेस नेता ने लोग सभा चुनाव की इस लहर में अपने घर को बदल लिया है इससे पहले कॉंग्रेस नेता और अलम्पिक में भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके विजेंदर सिंग, नवीन जिंदल, हर्याना सरकार में पूर्वो मंत्री सावित्री जिंदल, पूर्वो मंत्री कृष्णमूर्ती हुड़ा, अशोक चभान बीजेपी में शामिल हो गए थे जिसके बाद बहुत से राज्यों में भी कॉंग्रेस के खेमे में लगातार सेंध लगाती आई और बीजेपी का कुनबा लगातार बढ़ता चला गया बीजेपी के रद पर सवार हुए कॉंग्रेस के दिकज बारा फरवरी को कमल के रंग में रंगे पूर्वो मंत्री क्रिश्नमूर्थी हुड़दा तेरा फरवरी को पूर्वो मुख्य मंत्री अशुक चभान बीजेपी में हुए शामिल 28 मार्च को नवीन जिंदल और सावित्री जिंदल ने थामा बीजेपी का दामन विजेंद्र सिंग ने 3 अपरेल को थामा बीजेपी का दामन बीजेपी लगातार कॉंग्रेस के गढ़ में सेंध लगा रही है और कॉंग्रेस के लिए अब अपने कुनवे को बचा पाना भी मुश्किल हो रहा है ऐसे में अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि कॉंग्रेस के ये बागी लोग सभा चुनाव के नतीजों पर कितना असर डालते हैं व्यूरो रिपोर्ट विस्तार निउस गौालियर चंबल अंचल में प्रचार प्रसार का अंतिम दोर जारी है साथ मई को गौालियर में मतदान होना है और इसे लेकर सुरक्षा के लिहाज से तयारिया पूरी कर ली गई है गौालियर पुलिस अधिक्षक धर्मवीर सिंग ने विस्तानियों से खास बात चीत की जहां हुने सुरक्षक को लेकर जानकारी दी है गौालियर चंबल अचल में प्रचार प्रसार का अंतियम दोर चल रहा है साथ मई को यहाँ पर मतदान होना है और गौालियर में क्या सुरक्षा विवस्ता को लेकि इंतियाम है इस वक्त हमारे साथ मौजूद है गौालियर के पुलिस अधी चक धरमिर सिंग जी सर साथ मई को मतदान है सुरक्षा की दर्श्टी से अगर बात करें तो क्या कुछ विवस्ता हैं की साथ मई के इलेक्षन की हम लोग पिछले दिनों से लगातार कारवेयां कर रहे है हमारी मदाता बंदों से अपील है कि वो बढ़ चड़ के मदान में विस्ता लें इलेक्षन प्रोसेस में किसी प्रकार की बिगन बादा ना हो उसके लगातार कारवेयां की गई है बड़ी संख्या में जो हमारे अरेस्ट वारन से उनको तामिल कराए गया है इलेक्षन प्रोसेस में ये सुनिशित करने का दायत तो है कि फिरी और फिर एलेक्षन हो बोटर बिना किसी डर्या दवाब के मद्दान कर सके और एक अच्छे वातरों में एलेक्षन हो तो एक अच्छा वातरण बनाने के लिए पुलिस लगातार प्रियास कर रही है। अभी जिस तरीके से अवयत सरापर लगातार आप कारवाई कर रहे हैं। लेकिन देखा जाता है कि जब चुनाब परसाद थम जाता है, तो उसके बाद जो अवयत सराप है, उसके भी सप्लाई जाता हो जाती है। एसपी धर्मीज सिंग्थे हैं और उनका सापतर पर यही कहना है, कि जिस तरीके से चुनाब के दिन, चाहें वो अतिसम्मीदन सील, पूलिंग भूत हों या पिसम्मीदन सील, उन पर एक्स्टा पुलिस फोर्स लगाया गया है, ताके कोई सुरच्छा में चूक न हो। केमरामें संजे चंदिल के साथ अनिल गोर, बिस्ता न्यूज